हेलो स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप? आज हम कर रहे हैं start exercise 5.6 question number one, find d y over d x. Okay, यहाँ पर हमें x दिया है, x is equal to two a t square और y दिया है ए टी की पावर फोर। तो ये कैसे निकालेंगे d y over d x? ठीक है, तो देखिए हमें पता है हमें चाहिए d y over d x और हमें तो x किसकी फॉर्म में दिया है, यहाँ t की फॉर्म में, y भी t दिया है यहाँ, यहाँ वेरिएबल क्या है, t है। तो t क्या है ये, इसको बोलते हैं t है पैरामीटर। ओके, तो सोल्व कैसे करेंगे हम यहाँ पर कि अगर हम यहाँ लिखें dy over d t, यानी कि derivative of y with respect to t, divide करें dx over d t, तो देखिए क्या आएगा, dy over d x आ जाएगा। ठीक है, कैसे आएगा देखिए, डिवाइड मैंने आपको समझाया था a over b over c over d को कैसे लिखते हैं हम, सबसे नीचे वाला घूम के ऊपर आ जाता है a over b multiply d over c. कैसे आता है ये चीज़ डिवाइड होती है ना, ये दोनों इकट्ठे, ये दोनों इकट्ठे। तो अगर हम बोलें बचपन में पढ़ा है a b divide c over d, तो इसे बोलते हैं डिवाइड का साइन हटाओ, a over b multiply d over c, तो वही चीज़ आ गई। ठीक है, तो ये हमने बचपन में पढ़ा है, इसका हम यहाँ यूज़ कर रहे हैं क्योंकि हमें पता है कि अगर ये उल्टा होके ऊपर आ जाएगा इस तरह से d y over d t multiply d t over d x, ठीक है, तो आ गया ना d d t d t, अगर देखिए कट गया तो d y over d x ही आ गया। ठीक है, इस तरह से हम डिवाइड कर रहे हैं इसको, किसको, d y over d t को डिवाइड कर रहे हैं d x over d t से। ठीक है, इसका मतलब पहले हमें निकालना है d y over d t, फिर निकालना है d x over d t, और दोनों को डिवाइड करना है तो हमारा d y over d x आ जाएगा। ठीक है, तो चलिए करते हैं, अभी निकालेंगे d y over d t कैसे। हमारे पास y की वैल्यू क्या है, y is equal to a t four, तो d y over d t derivative y with respect to t क्या आएगा, d over d t a t four, a तो कांस्टेंट है, उठा के बाहर फेंकेंगे हम। ठीक है, a d by d t t four. अब टी फोर यहाँ पे क्या फॉर्मूला आएगा, d by d t t four क्या आता था, d by d x x four, जैसे हम सोल्व करते थे तो क्या लिखते थे, d d by d x x की और एन का लगाते थे, n x n minus one, यहाँ भी वही आएगा four x four minus one, और इसकी जगह एक्स की जगह अगर टी है तो आज भी वही आएगा, एक्स की जगह टी है तो क्या आएगा four t four minus one, तो यहाँ लगाएंगे हम ए फोर टी, ए तो यही पड़ा ये वाला है, टी फोर की जगह four t four minus one, तो हमारे पास ये आ गया सोल्व होके ए फोर टी की पावर थ्री, यानी कि फोर ए t cube. Okay, ये हमारे पास आ गया, क्या आ रहा है ये d y over d t हमारे पास आ गया, ये d y over d t हो गया। अब हम करेंगे d x over d t. So d x over d t क्या है, ये है x की वैल्यू, ये पड़ी है यहाँ x की in terms of t. So x now x is equal to two a t square. So derivative जब करेंगे हम डी बाई डी टी, ठीक है, d x by d t क्या आ गया, डी बाई डी टी इधर भी x की वैल्यू क्या है ये two a t square. So two a तो कांस्टेंट है, उठा के बाहर फेंकेंगे डी बाई डी टी, और यहाँ अंदर क्या रह गया, टी को कर रहे हैं हम डेरिवेटिव, ठीक है। सो ये आ गया टू ए टी स्क्वायर क्या होगा अब two t two minus one, अब टू माइनस वन यानी कि वन, चाहे लिखो चाहे ना लिखो, two t into two a, two two ज़ा फोर ए टी, वैल्यू किसकी, ये d x by d t आ गया, d x by d t आ गया। सो पुट करेंगे हम कहाँ पर, यहाँ पर इसको हम बोल देंगे, ठीक है। ये तो मैंने आपको समझाने के लिए लिखा था, इसको अब मैं रब करूँ तो यहाँ पुट करेंगे हम d y over d x को निकालना है तो हमारे पास ये आ गया, यही आया था ना, ठीक है। तो इसको इक्वेशन नंबर वन बोल देते हैं। So put the value of d y over d t, d x over d t, put the value of d y over d t and d x over d t in one, put कर दो। D y over d x कैसे आएगा, d y, d y over d t की वैल्यू और d x over d t की वैल्यू यहाँ पुट करेंगे। ये पड़ी क्या है, d y over d t four a t cube divide d x over d t क्या है, फोर ए टी डिवाइड हो रहा है ये, okay, four a t cube over divide है तो over four a t, four four a a t t cube, कितने रह गए थे, नीचे टी ऊपर टी क्यूब, टी स्क्वायर रह गया। So d y over d x की जो आंसर आया हमारे पास क्या आया, ये टी स्क्वायर, ठीक है। देखिए ये आंसर आ रहा है इन टर्म्स ऑफ टी आया, ठीक है, टी इज अ पैरामीटर बोलते हैं इसको, ठीक है। तो स्टूडेंट्स नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास d y over d x निकालना है हमें, x equal to a cos theta दिया और वाई दिया है y is equal to b cos theta. कैसे निकालेंगे d y over d x, पिछले क्वेश्चन में भी किया, यहाँ टी था ना, अब यहाँ पर थीटा है, ठीक है, इससे घबराना नहीं है। यहाँ पहले लिख लेंगे d y over d theta, divide कर देंगे d x over d theta, ठीक है, घूम के ऊपर आ जाएगा और d y over d x से आ जाएगा, देखा ना पिछले क्वेश्चन में। तो पहले निकालेंगे d y over d x d theta, कैसे, पहले वाई लेंगे हम, y is equal to b cos theta है हमारे पास, तो डेरिवेटिव विद रिस्पेक्ट टू यहाँ थीटा कर रहे हैं हम, डी बाई डी थीटा इधर भी कर रहे हैं, b cos theta, b constant है उठा के बाहर फेंकेंगे, Derivative of theta cos theta, cos theta क्या होगा हमें पता है, derivative of cos x with respect to x क्या होता है, माइनस साइन एक्स। और अगर यहाँ पर अब थीटा आ जाए, थीटा थीटा ठीक है ना, तो माइनस साइन थीटा हो जाएगा, नो प्रॉब्लम, ठीक है, इजी। तो यहाँ पे क्या आएगा, डेरिवेटिव ऑफ कोस थीटा क्या हो जाएगा, माइनस साइन थीटा। सो ये माइनस बाहर चला गया, माइनस बी साइन थीटा हो गया। किसकी वैल्यू है ये, d y over d theta की आ गई हमारे पास ये। उसके बाद निकालेंगे हम क्या है, d y over d theta आ गया, d x over d theta के लिए एक्स पे ले क्या है, ये गिवन दिया है ए कॉस थीटा, तो डेरिवेटिव क्या आ जाएगा इसका, d by d theta, x की वैल्यू यहाँ क्या है x, a cos theta, so a बाहर आ गया, कांस्टेंट है। कॉस थीटा का डेरिवेटिव क्या होता है हमें पता है, वो होता है माइनस साइन थीटा, ठीक है। तो d x by d theta क्या आ रहा है हमारे पास, ये आ रहा है minus a sine theta. Okay, so हमारे पास पहले आया था d y over d theta, ये निकाला d x over d theta, put कहाँ करना है यहाँ, ठीक है, put the value, put the value of d y over d theta and d x over d theta in one. So d y over d x क्या आएगा, d y over d theta divide d x over d theta. So d y over d theta की वैल्यू ये पड़ी minus b sine theta divide minus a cos sine, minus a sine theta, ठीक है, दोनों को डिवाइड करेंगे हम, minus b sine theta over minus a sine theta, minus minus cut गया, साइन साइन कट गया, बी ओवर ए आ गया। So d y over d x कितना आ गया, बी ओवर ए। ओके, तो स्टूडेंट्स क्वेश्चन थ्री है हमारे पास, देखिए x equal to sine t, y equal to cos two t, फटाफट करेंगे ये भी, d y over d x क्या आएगा हमारे पास, आएगा d y over d t divide d x over d t. Okay, तो d y over d t कैसे निकलेगा, वाई पकड़ेंगे cos two t, so derivative of y with respect to t क्या आएगा, अब यहाँ है cos two t. Okay, so cos two t हमें पता है अगर हो कॉस एक्स तो आता है माइनस साइन एक्स। अब अगर एक्स की जगह कोई और फंक्शन हो, जैसे यहाँ पे फंक्शन के अंदर फंक्शन हो तो फार्मूला वही आएगा माइनस साइन, लेकिन एक्स की जगह वैल्यू क्या है टू एक्स, और उसका डेरिवेटिव भी करना होता है, कर रहे हैं ना बहुत सारी वीडियोस में हम पीछे भी, उसका डेरिवेटिव भी करेंगे, ठीक है। तो आएगा ये minus sine two x, derivative two x क्या होता है टू, तो यहाँ ये लिखेंगे हम क्या आया cos two t Is minus sine two t derivative of with respect to t चल रहा है, डेरिवेटिव ऑफ टू टी। तो टू टी का डेरिवेटिव क्या आएगा, minus sine two t, two t, derivative two t क्या है, टू। सो ओवरऑल सोल्व होके आ गया टू सामने आ गया, minus two sine two t. Okay, d y over d t की वैल्यू ये आ गई हमारे पास। उसके बाद हम निकालेंगे d x over d t की वैल्यू कैसे आएगी। एक्स को पहले पकड़ेंगे, x equal to sine t, ठीक है। उसके बाद हम डेरिवेटिव करेंगे विद रिस्पेक्ट टू टी इसका, तो ये आ गया साइन टी का डेरिवेटिव हमें पता है cos t, with respect to t है, साइन टी क्या आएगा कॉस टी। ये बिल्कुल वैसे ही है जैसे हमारा आता था साइन एक्स का cos x with respect to x था, ठीक है। तो अब विद रिस्पेक्ट टू टी है, कोई प्रॉब्लम नहीं है। So d x by d t की वैल्यू आ गई ये। ओके, सो हम कहेंगे कि हम पुट करेंगे वैल्यूज़। थर्ड स्टेप क्या है कि put the values of, put the value of d x by d y by d t and d x by d t in one, इसको वन बोल देंगे हम, ठीक है। सो ये आ गया d y by d x क्या आ गया, d y over d t divide d x over d t. तो d y over d t क्या है, minus two sine two t divide d x over d t क्या है, cos t, d x over d t की कॉस टी। ओके, अब डिवाइड करेंगे इसे minus two sine two t over cos t, sine two t. अब हमने पढ़ा है लाइफ में कभी साइन टू एक्स का फार्मूला होता है, क्या होता है, two sine x cos x. Sine two x का फार्मूला होता है two sine x cos x, किया ना हमने, वो यहाँ पे लगाएंगे। अगर यहाँ पे हो साइन टू टी तो ये हो गया two sine t cos t, ठीक है। तो यहाँ ऊपर मैं लगा रहा हूँ, ठीक है, इस फॉर्मूले को क्या है कि साइन टू टी होता है, साइन टू टी क्या होता है ये two sine t cos t हो गया, ऊपर लिख दिया मैंने, नीचे क्या है कॉस टी, ये सारा मल्टीप्लाई हो रहे हैं ना एक दूसरे के साथ, ऊपर वाला नीचे, ए, ये ऊपर वाले सारे, ठीक है। तो ये कॉस कॉस कट गया, तो हमारे पास क्या आ गया टू टू ज़ा माइनस फोर साइन टी, यही आ गया। क्या आ रहा था ये d y over D x, और ये आ गया हमारा answer d y over d x का सोल्व करके, ठीक है, माइनस फोर साइन टी। तो स्टूडेंट्स हमारे पास है क्वेश्चन नंबर फोर्थ, निकालना है d y over d x. देखिए एक्स क्या है, forty, x equal to forty, y equal to four over t. तो कैसे निकलेगा, d y over d x, d y over d t divide d x over d t. D y over d x निकालने के लिए पकड़ेंगे वाई, वाई क्या है फोर ओवर टी। अब देखिए टी की वैल्यू नीचे है वन, ऊपर आके क्या हो जाएगी माइनस वन, ठीक है। तो जब हम डेरिवेटिव करेंगे इसका विद रिस्पेक्ट टू टी, ठीक है, तो ये फोर क्या हो गया, कांस्टेंट है बाहर आ गया, तो डेरिवेटिव ऑफ टी इनवर्स, इसको फॉर्मूला लगाएंगे हम, ये है देखिए कौन सा लगा रहा हूँ, माइनस वन की वैल्यू है ना यहाँ पे। अगर यहाँ होता एक्स की पावर एन में लिखता है n x n minus one, यही है फार्मूला एक्स की पावर एन का। और अगर यहाँ पर मेरे पास है मान लीजिए एक्स की जगह टी, ठीक है, और एन की जगह माइनस वन, फार्मूला यही लिखेंगे, एन की वैल्यू पुट करो माइनस वन टी, एक्स की वैल्यू क्या है टी, एन की जगह माइनस वन लिखना है, एक्स की जगह टी, ये आ गया, ठीक है। तो इसको मैं वहाँ लिख रहा हूँ, देखिए क्या आ रहा है, ये फोर तो फोर ही है, ये सोल्व कर रहे हैं minus one t minus one minus one, तो ये एन की वैल्यू जो माइनस वन है, ठीक है, minus one minus one total क्या हो गया ये माइनस टू। नेक्स्ट स्टेप में लिखें ये हो जाएगा फोर, तो माइनस फोर हो गया, plus minus minus t minus two, ठीक है। तो इसे यहीं रहने देते हैं अभी हम। सो ये क्या आ रहा था हमारे पास, d y over d t, ये आ रहा है d y over d t, ठीक है, ये हो गया। उसके बाद d y over d t आ गया, d x over d t कैसे निकालेंगे, नाउ एक्स ले लो, क्या है फोर्टी, ये तो बहुत ही आसान है, डिफ्रेंशिएट करेंगे दोनों साइड, फोर्टी, फोर बाहर आ गया, फोर यहाँ आ गया, d by d t t. So हमें पता है d derivative x with respect to x one होता है, करते हैं ना, derivative t with respect to t क्या होगा, वो भी वन ही होगा, क्लियर है। सो फोर इंटू वन क्या आ गया फोर, ठीक है। सो ये हो गया हमारे पास, दोनों वैल्यूज आ गई। अब दोनों को पुट करना है, इसको और इसको, वहाँ पे इसके लेंगे, लेंगे इक्वेशन नंबर वन ले लेते हैं और बोलते हैं put the value of, so d y over d x क्या आ जाएगा, d y over d t divide d x over d t. Value put करेंगे d y over d t की, Minus four t minus two divide d x over d t क्या है? फोर डिवाइड करो minus four t minus two over four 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 cut गया, हमारे पास रह गया माइनस टी माइनस टू, यानी कि ऊपर अगर पावर माइनस है नीचे आके क्या हो सकती है? प्लस की। तो हमारे पास d y over d x की का जो आंसर आ गया वो है minus one over t square. Okay, तो स्टूडेंट्स आई होप आपको समझ आ गया होगा। Thank you so much for watching this channel. Take care, bye bye.